अगर आप अभी भी ऐसा मानते हैं कि आपके सुख दुख पर से आते हैं, आप अपने विकल्पों को रोक नहीं पाएंगे। आप सोएंगे तो सोते समय भी वे विकल्प आएंगे दूसरे रूप में। आप नींद में भी इन विकल्पों को रोक नहीं पाएंगे, अपने ध्यान को तो आप भूल ही जाइए। जैसे जैसे आपकी इस बुद्धि का नाश होने लगता है कि मेरा सुख या दुख पर से है, वैसे वैसे आप में स्वीकार भाव बढ़ने लगेगा। स्वीकार भाव, आपका मंत्र बदल जाएगा। तो क्या उस व्यक्ति ने मेरा अपमान किया तो क्या? एक कर्मकृत व्यक्ति ने दूसरे कर्मकृत व्यक्ति का अपमान किया, उसमें मैं तो दृष्टा ही हूं, तो क्या? तो क्या कि इस मंत्र के बाद आप अपने विकल्पों को चालू रखने की कोशिश करें? संभव नहीं है। देखिए, समझने की कोशिश कीजिए, स्वीकार भाव जीवन को अच्छी तरह से संभालने की कुंजी है। क्या क्या है जिसे आप स्वीकार नहीं कर सकते? चलो देखते हैं। अवांछित घटनाएं, यदि आप उसका स्वीकार नहीं करते हैं तो आप क्रोध की स्थिति में होंगे। यदि आप स्वीकार करते हैं तो आप सहनशीलता की स्थिति में होंगे। जैसे जीवन की अनिश्चितताओं का आप स्वीकार नहीं कर पाते हैं, यदि आप उसका स्वीकार नहीं करते हैं तो वो डर में बदल जाएगा। यदि आप उसका स्वीकार करते हैं तो वो साहस में बदल जाएगा। आप तय करें, आप चुनें। यदि आप दूसरों के बुरे व्यवहार को स्वीकार नहीं कर सकते हैं, दूसरे हमेशा बुरे होते हैं, उनका व्यवहार हमेशा बुरा होता है। अगर आप मना कर रहे हैं तो आपको क्रोधादि क्यों आता है? तो यदि आप दूसरों के बुरे व्यवहार को स्वीकार नहीं कर सकते तो वो बदल जाता है, वो बदल जाता है नफरत में। और यदि आप इसे स्वीकार करते हैं तो यह क्षमा में बदल जाता है। यदि आप दूसरों की सफलता को स्वीकार नहीं कर सकते हैं, बुरे व्यवहार के बाद अच्छे व्यवहार को लेते हैं। यदि आप दूसरों की सफलता को स्वीकार नहीं कर सकते हैं तो ये ईर्ष्या में बदल जाता है। यदि आप स्वीकार कर सकते हैं तो ये प्रेरणा में बदल जाता है। अब बदलाव देखिए, सारे दुर्गुण जाते जाएंगे और सारे सद्गुण आते जाएंगे। इतना सरल है। तो स्वीकार भाव जीवन को अच्छी तरह से संभालने की कुंजी है।